वक्त बीतने के साथ साथ sushant singh Rajput murder mystery और ज्यादा अनसुलझा होता जा रहा है। जी हां, Sushant के मौत का mobile app connection, मैं आपके सामने वो खुलासा करूंगा, वो सबूत रखूंगा जिसके बाद आपको यकीन हो जाएगा कि Sushant के मर्डर के करीब सात महीने तक जो खबरें चली, जिस व्यक्ति का नाम लिया गया, जिस सबूत के बारे में दावा किए गए, जिस चश्मदीद को सामने लाया गया, वो सब कुछ साजिश का हिस्सा था। जी हां, Sushant के मर्डर का पूरा खेल ही बदल गया है। Sushant के मर्डर के बाद जिस तरीके से उनके करीबियों rhea chakraborty, सिद्धार्थ पिठानी, संदीप सिंह, शौविक चक्रवर्ती, उनके नौकरों पर इस बात का इल्जाम लगा कि Sushant के मर्डर के पीछे उन लोगों का हाथ है, लेकिन एक बार फिर से इस खुलासे ने कि Sushant के मौत का mobile app connection है, वाकई में इस बात ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया। दोस्तों, मैं आपको शॉर्ट में समझाता हूं कि किस तरीके से दावा किया गया है कि Sushant के मौत का mobile app connection है। advocate vivekanand gupta, जो कि लगातार Sushant के मौत से जुड़े कई खुलासे कर चुके हैं, उन्होंने एक ऐसा खुलासा किया है, mobile app को लेकर खुलासा किया है, Sushant से जुड़े mobile app को लेकर खुलासा किया है, जिससे वाकई आपको वाकिफ होना पड़ेगा। ये सच है कि Sushant की मौत एक साजिश है और उनके मर्डर के बाद जिस तरीके से सबूतों को मिटाने की कोशिश की गई, मुंबई पुलिस और सरकार लगातार इस कोशिश में थी कि Sushant के मर्डर को आत्महत्या की शक्ल दी जाए और बार-बार जिस तरीके से पूरे देश में आंदोलन खड़ा हुआ, पूरे देश के लोगों ने आवाजें बुलंद की और उसके बाद आज पूरा मामला सीबीआई के हाथ में है। तो मैं जिक्र कर रहा हूं कि किस तरीके से Sushant के मर्डर के पीछे mobile app connection है। advocate vivekanand gupta ने इस बात का दावा किया है कि Sushant किसी mobile app पर काम कर रहे थे, उनकी टीम mobile app पर काम कर रही थी। उनकी मौत के बाद वो ऐप कहां है, वो project किनके पास है, इसका पता अभी तक सीबीआई को नहीं लग पाई है। लगातार इस बात का दावा किया जा रहा था कि Sushant के मौत के पीछे कई ऐसे राज हैं, बॉलीवुड के माफिया हैं, जिसके बाद से वाकई में बॉलीवुड पूरी तरीके से बदनाम हो चुका था। लेकिन इस बीच ये बातें आना कि Sushant किसी mobile app पर काम कर रहे थे, उनकी एक टीम थी, वो एक project पर काम कर रहे थे, उनकी मौत के बाद वो project किनके पास है, क्या उस ऐप की वजह से Sushant का मर्डर हुआ? क्योंकि आज के जमाने में, सोशल मीडिया के जमाने में, मोबाइल के जमाने में ऐप एक बड़ी भूमिका निभाती है। जी हाँ, और वो ऐप किस चीज का था, ये भी एक बड़ा सवाल है। अब तो सीबीआई से यही गुजारिश है कि वो उस व्यक्ति तक पहुंचे, वो उस टीम तक पहुंचे जो आज भी Sushant के उस ऐप पर काम कर रहा है, चुपके से काम कर रहा है। हो सकता है कि उस ऐप को अपने पंजे में लेने के लिए Sushant का मर्डर किया गया हो। सच परेशान हो सकता है मगर पराजित नहीं। इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि sushant singh rajput के पक्ष में जो हम आवाजें बुलंद कर रहे हैं, उनको न्याय दिलाने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें हमारी मदद हो सके। video को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि sushant singh rajput का असली कातिल इसी चैनल पर सबसे पहले बेनकाब होगा। नमस्कार।